Hello everyone, मैं हूं आपका दोस्त निशांत और GYAN SAFARI में आपका स्वागत है। जब भी हमें debit card को ब्लॉक कराना होता है तो हम सबसे ज़्यादा जो पॉपुलर जो एक्शन है वही लेने की कोशिश करते हैं, स्मार्ट वर्क नहीं करते हैं। हम हार्ड वर्क करना चाहते हैं बट स्मार्ट वर्क करना नहीं चाहते। और वो हार्ड वर्क ये है कि हम पहले तो उस ब्लॉक कराने के लिए एक एप्लीकेशन लिखते हैं, उसके बाद branch जाते हैं, branch में एम्प्लॉय को देते हैं, और दूसरा ऑप्शन हमारा customer care को लेकर है। customer care को कॉल करो, 15-20 मिनट तक वेटिंग में रहो, उसके बाद उठेगी तब आप उसको ब्लॉक कराने के लिए कहेंगे। तो आज इस वीडियो में हम ऐसे तीन बहुत आसान तरीकों के बारे में बात करेंगे जिससे कि आपका जो debit card है वो चुटकियों में ब्लॉक हो जाए। वो तीन तरीके क्या हैं, चलिए बात करते हैं उनके बारे में एक एक करके। तो बात करते हैं सबसे पहले प्रोसेस की। देखिए, इस प्रोसेस में जिन लोगों को अपने कार्ड का नंबर याद है, मतलब जिन लोगों को पता है कि मेरे कार्ड पर क्या नंबर प्रिंट था, तो वो लोग इस प्रोसेस को अपना सकते हैं। इस प्रोसेस में क्या है, सबसे पहले आपको टाइप करना है, कैपिटल लेटर्स में टाइप करें ब्लॉक, स्पेस दें। अब क्योंकि कोरोना वायरस फैल रहा है तो इसलिए इस बात का ध्यान रखें कि शब्दों के बीच में गैप रहे, मतलब एक परिवार के अलग रखें, दूसरे परिवार के अलग रखें, जिससे कि कोरोना ना फैल जाए इन लोगों के बीच में। तो सबसे पहले आपको टाइप करना है ब्लॉक कैपिटल लेटर्स में, उसके बाद स्पेस दें, सिंगल स्पेस, देन टाइप करें सी, उसके बाद स्पेस देकर आपके जो भी लास्ट फोर डिजिट हैं, आपके जो भी कार्ड नंबर की लास्ट फोर डिजिट हैं, आप उन्हें टाइप करें। मान लिया वन टू थ्री फोर है तो वन टू थ्री फोर, और आपको इसको जिस पर भेजना है, जिस नंबर पर भेजना है, वो नंबर है eight nine double two double zero double nine double eight. तो आपको जो ये एसएमएस भेजना है वो भेजना है eight nine double two double zero double nine double eight. इस पर एसएमएस आप ये जो आपने लिखा है ब्लॉक कैपिटल लेटर में, देन स्पेस देकर सी, देन स्पेस देकर आपका जो लास्ट फोर डिजिट हैं कार्ड की, उसको टाइप करके आप इसको इस एसएमएस पर सेंड कर दें, जिससे कि आपका जो कार्ड है वो तुरंत ही ब्लॉक हो जाएगा। तो गाइस, ये तो पहला प्रोसेस था जिसमें आपको पता है कि आपका भाई कार्ड नंबर क्या था। अब सेकंड ऑप्शन में देखते हैं कि अगर आपको कार्ड नंबर आपको नहीं पता है तो हम अपने अकाउंट पर इशू debit card को किस तरीके से ब्लॉक कराएं। तो उसमें आप क्या करें, आप सिंपली यही जो पहले वाले प्रोसेस में किया था स्टार्टिंग का वही रहेगा। कैपिटल लेटर में आप लिखें ब्लॉक, स्पेस दें, स्पेस देने के बाद आपको लिखना है ए। यहाँ जो ए है आपको याद रखना है, ए जो यहाँ पर सिंबलाइज कर रहा है वो अकाउंट से रिलेटेड कर रहा है। जैसे कि हमने जब पहले वाले ऑप्शन में देखा था सी टाइप किया था, सी का मतलब है कार्ड से रिलेटेड, कार्ड नंबर आपको टाइप करना है। यहाँ पर ए है इसलिए आपको अकाउंट नंबर की जो लास्ट की चार डिजिट हैं वो आपको यहाँ पर टाइप करनी है। तो मान लेते हैं हम एक स्पेस देना है, साथ में ध्यान रखिएगा।
मान लिया वन टू थ्री फोर है हमारा लास्ट का अकाउंट नंबर, ये इस पर टाइप करने के बाद और जो अपना नंबर सेम ही रहेगा यहाँ पर जिस पर हमें भेजना है, जो कि है eight nine double two double zero double nine double eight. इस तरीके से भी हमारा ये जो दूसरा ऑप्शन है इसके थ्रू भी हम अपने अकाउंट पर जो debit card इशू है उसको ब्लॉक करा सकते हैं। अब हम बात करते हैं अपने तीसरे ऑप्शन की कि मान लिया हमें ना अपने कार्ड का नंबर याद है, ना अपने अकाउंट की लास्ट की फोर डिजिट याद है, तब हम अपने अकाउंट पर जो इशू है कार्ड उसको कैसे ब्लॉक कराएं। तो इसका भी तरीका लगभग सेम ही है, बस हमें इसमें थोड़े से चेंजेस करने हैं। देखिए याद रखिएगा ये सारे जो ऑप्शन हैं वो आप अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से ही ट्राई करें, किसी और नंबर से करेंगे तब ये ऑप्शन वैलिड नहीं होगा। तो थर्ड ऑप्शन में जो हमारा तरीका है उसको देखते हैं। इसमें आपको क्या करना है, सिंपली स्टार्टिंग का तो ऑप्शन वही है, आपको कैपिटल लेटर्स में लिखना है ब्लॉक, एक स्पेस देना है, उसके बाद टाइप करना है ऑल, ठीक है। अब एक ही अकाउंट पे मल्टीपल कार्ड्स भी हो सकते हैं, याद रखिएगा आप, क्योंकि कभी-कभी लोग क्या करते हैं एड ऑन कार्ड्स ले लेते हैं कि भाई अपने परिवार में और भी लोग हैं, बेटे को भी एक कार्ड दे रखा है, अपने आप को भी अपना भी एक कार्ड चला रहे हैं, तो ये एड ऑन कार्ड्स होता है। तो इसलिए अगर एक ही उस पर और भी कार्ड्स अवेलेबल हैं तो एक लिस्ट जो आपके पास आएगी, अगर एक है तो, तो वो ब्लॉक ही हो जाएगा, और अगर दो तीन है तो लिस्ट जो आएगी वो आपको उसके बाद रिप्लाई करना है, देन आपका जो कार्ड आपने ब्लॉक कराने के लिए रिक्वेस्ट डालेंगे वो कार्ड आपका ब्लॉक हो जाएगा। तो दोस्तों ये तीनों ऑप्शन हैं जिसके थ्रू आप आसानी से केवल चुटकियों में एसएमएस भेजकर अपने कार्ड को ब्लॉक करा सकते हैं। ना एप्लीकेशन लिखने का झंझट, ना आपको branch जाने का झंझट, ना बहुत देर तक customer care पे कॉल वेटिंग का झंझट। तो इसलिए आप इन ऑप्शंस को नेक्स्ट टाइम जब भी आपको बहुत जल्दी में अपना कार्ड ब्लॉक कराना हो तो इन्हीं ऑप्शंस को ट्राई करें, और अगर टाइम भी हो तब भी इन्हीं को ट्राई करें, क्यों आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आई होगी। अगर आपका कोई सवाल हो, कोई क्वेरी हो, या आप किसी और टॉपिक पर भी वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, लोगों के साथ शेयर करें, खास करके उन कस्टमर के साथ जिनका अकाउंट Bank of Baroda में है, जिससे कि वो इस प्रोसेस को समझ सकें और आसानी से अपने debit card को ब्लॉक करा सकें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, जिससे कि हमारी कोई भी नई वीडियो आपको तुरंत नोटिफाई हो सके। Thank you so much.